चलिए, हम लोग अपने सीखने की प्रक्रिया को इसी तरीके से जारी रखते हैं और आगे बढ़ते हैं। अभी एक बात आप लोगों को सबसे पहले मैं बता दूँ, हम लोग जो भी प्राइस एक्शन पर बात कर रहे हैं, जो भी इंडिकेटर्स पे बात कर रहे हैं, कैंडलस्टिक पे बात कर रहे हैं, वो सारे फॉर्मेशंस जब भी आपको हम डिस्कस करेंगे तो ये एक, एक बात समझ लीजिए कि वो लाइव मार्केट में आपके सामने कहीं ना कहीं बनने वाले हैं, इसीलिए उन पर चर्चा हो रही है। ठीक है, रिसेंट प्राइस एक्शन में लाइव मार्केट में आपको वो अभी बनते हुए दिखेंगे, इसी वजह से वो आपको समझाए जा रहे हैं। जैसे कि पिछले सेशन में हम लोगों ने बात की थी, अगर आप लोगों को याद हो, नॉट फॉर्मेशन पे। नॉट फॉर्मेशन सभी को पता है, प्राइस में एक गांठ लगने का तरीका जिसमें दोनों तरफ से एक डोजी फॉर्मेशन होते हैं और अपर और लोअर विक, इधर अपर विक और इधर लोअर विक बड़ा होता है। इसके हाई लो जब आप मार्क करते हैं तो आपको एक मोमेंटम मिलता है। ठीक है, अभी मैं रिसेंटली आज के मार्केट में आपको नॉट फॉर्मेशन दिखा दूँगा। इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए बात कर रहा हूँ, जो छोटे टाइम फ्रेम को पाँच मिनट को ट्रेड कर रहे हैं, दो मिनट को ट्रेड कर रहे हैं, उनके कल के मार्केट में नॉट फॉर्मेशन दिखा दूँगा, इसके पिछले मार्केट में नॉट नॉट फॉर्मेशन दिखा दूँगा। तो प्राइस का मोमेंटम जहाँ से भी होगा वहाँ नॉट फॉर्मेशन बनता ही बनता है, ये तय समझिए। ठीक है, तो इन चीज़ों को बहुत ध्यान से सुना कीजिए, समझा कीजिए और अपने लाइव मार्केट में जाकर उसको प्रैक्टिकल अप्रोच के थ्रू देखा कीजिए। नॉट फॉर्मेशन का वीडियो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ मैं पिन करा देता हूँ, ज्वाइन करके टेलीग्राम, वहाँ से उस सेशन को आप डायरेक्टली देख सकते हैं। अभी मैं आपको दिखा दूँ नॉट फॉर्मेशन कहाँ बना है, अगर आप देखना चाहें तो आइए बहुत ध्यान से देखिए। ये जो तरीका है प्राइस का, ये क्या है? ये भी नॉट फॉर्मेशन है। ये जो तरीका है प्राइस का, ये क्या है? ये भी नॉट फॉर्मेशन है। तो अगर इसके हाई और लो आप मार्क कर लें, सिर्फ हाई और लो मार्क करने की बात कर रहा हूँ, इस तरीके से, ये हाई और ये लो, ठीक है, आपने मार्क किए। मैंने कहा जो ब्रेकडाउन हो गया या ब्रेकआउट हो गया तो वही मोमेंटम होगा अगला। प्राइस ने क्या किया, ब्रेकडाउन किया। वो ब्रेकडाउन 600 का हुआ, प्राइस का टारगेट क्या है देखिए 300 के नियर अबाउट टच कर गया, 300 पॉइंट का मोमेंटम है कि नहीं। ये पहला, इसके ब्रेक होते ही दूसरा नॉट फॉर्मेशन हुआ, आप गौर कीजिए, हुआ है कि नहीं हुआ है। ठीक है, अब जब ये ब्रेक हुआ तो देखिए एक मोमेंटम हमको वहाँ से भी मिल चुका है। ठीक है, और नॉट फॉर्मेशन मैं आपको दिखा दूं, देखिए जब जब आप प्राइस एक्शन को ट्रेड करेंगे तो नॉट फॉर्मेशन के बिना प्राइस में अपॉर्चुनिटीज बनेंगी ही नहीं, ध्यान रखिए इस बात को। जब भी नॉट फॉर्मेशन बनेगा तो प्राइस का स्ट्रक्चर आपको एक बड़ा मोमेंटम देकर जाएगा ही जाएगा। यहाँ पर आइए, देखिए ये प्राइस का ये कैंडल का फॉर्मेशन और इस प्राइस के ये कैंडल का फॉर्मेशन, ये दो कैंडल को अगर आप देखें तो ये क्या है, ऊपर से सेलिंग नीचे से बाइंग। जैसे ही ये लो ब्रेक हुए तो प्राइस का स्ट्रक्चर नेगेटिव, रिटेस्ट करके प्राइस ने फिर टेस्ट किया और वहीं से गिरावट दोबारा हुई। ठीक है, तो जो भी चीज़ें आप सीख रहे हैं वो इतना ऑथेंटिक है कि किसी भी प्राइस में आप उसको ट्रेड करने जाइएगा तो आपको फेलियर के चांसेस ना के बराबर दिखने वाले हैं। ठीक है, आज हम लोग बात करेंगे जो आप लोगों ने बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट किया है कि एक इंगल्फिंग फॉर्मेशन की प्राइस में इंगल्फ क्या होता है। अच्छा, इंगल्फिंग के कई सारे तरीके हैं। एक पहले तो हम लोग समझ लें कि इंगल्फिंग होता क्या है, फिर हम लोग बात करेंगे कि इंगल्फिंग कैसे कैसे होता है, ठीक है। तो एक फॉर्मेशन तो मैं आपको बता पाऊंगा क्योंकि टाइम का एक ड्यूरेशन है कि हम लोग 15 से 20 या 25 मिनट का सेशन करते हैं, तो उतना समय लगभग लगे और उस दौरान जितना चीज़ें आप सीख सके उतना मैं सिखाने की कोशिश करूंगा, अपना पूरा देने की कोशिश करूंगा। समझिए, देखिए पहले तो इंगल्फिंग को समझा जाए। इंगल्फ होता है सर परछाई, किसी चीज़ को ढक लेना, उसको हम कहते हैं इंगल्फ। अगर आप इस तरीके से खड़े हैं, मैं आपके सामने ऐसे खड़ा हो जाऊं और जो पीछे से कोई व्यक्ति देखे तो उसको ये जो है सामने से फ्रंट व्यू जो है उसमें आप तो दिखेंगे नहीं, क्योंकि आपको पूरी तरीके से मैंने ढक लिया है। अब मैं जब सामने से हटूंगा तो ही दिखूंगा। तो बैरियर क्या हूं? मैं हूं बैरियर। जो बाद में आया वो बैरियर है, जो आपके पीछे। अब कोई इधर से देखे तो आप फर्स्ट है, मैं सेकंड हूं, तो पहले आप आ गए, मैं बाद में आया, तो यहां पर आप बैरियर है क्योंकि आप पहले दिख रहे हैं, या मैं पहले दिख रहा हूं तो मैं बैरियर हूं, ठीक है। इस तरीके से, इसी तरीके से प्राइस में जो लास्ट आता है, जो आखिर में आया, जैसे एक के सामने दूसरा खड़ा हुआ, पहले से ही आप खड़े थे, कोई दूसरा यहाँ आके खड़ा हुआ, तो जो लास्ट में आता है वही बैरियर होता है। ये बात समझिए। ये मैंने आपको बहुत छोटा सा एग्जाम्पल दिया कि आगे इस पॉइंट को हम लोग कनेक्ट करेंगे एग्जीक्यूशन के टाइम पर, कि जब प्राइस में एग्जीक्यूशन होगा इंगल्फिंग से तो इसी पॉइंट को ध्यान रखना होगा कि किसकी तरफ मोड़ना है, नहीं तो लोग परेशान हो जाते हैं, कंफ्यूज होते हैं क्या करना है। अब पहले समझते हैं कि इंगल्फिंग बनता कैसे, प्राइस को ढका कैसे जाता है। देखिए, प्राइस को ढकना हम लोग कहते हैं कि प्राइस में अगर पहले कोई खरीदारी है तो उसको पूरी तरीके से काट कर बिकवाली आ जाए, अगर कोई बिकवाली है तो उसको पूरी तरीके से काट कर खरीदारी आ जाए। कैसे संभव है बताइए? ये कैसे पॉसिबल है कि प्राइस में एक पूरी खरीदारी आई हो उसको काट कर बिकवाली आई हो, एक पूरी बिकवाली आई हो तो उसको काट कर खरीदारी आई है। अच्छा देखिए, प्राइस में दो तरीके की सेलिंग होती है, टोटल सेलिंग और नेट सेलिंग। इसी तरीके से प्राइस में दो तरीके की बाइंग होती है, टोटल बाइंग और नेट बाइंग। हम लोग जो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं नेट बाइंग और नेट सेलिंग की। अब ये नेट बाइंग और नेट सेलिंग क्या है, जरा इस कंफ्यूजन को हम लोग दूर करें। बहुत ध्यान से समझिए। देखिए बहुत बड़ा टॉपिक है इंगल्फिंग, है ना, इसके बहुत सारे फॉर्मेशन होते हैं और लाइव मार्केट में जितना ज़्यादा ये ट्रेड किया जाता है वो आपको मैं बता दूं, कोई भी फॉर्मेशन इतना ट्रेड नहीं किया जाता है। रिसेंटली आज के मार्केट के नेगेटिव स्ट्रक्चर, पॉजिटिव स्ट्रक्चर, कल के मार्केट के नेगेटिव और पॉजिटिव स्ट्रक्चर, सारे प्राइस एक्शन में मूवमेंट इंगल्फिंग से आता है, ठीक है। किसी भी near by support, near by resistance, previous high, previous swing low, सभी जगह जो प्राइस का स्ट्रक्चर बनेगा, सेटअप बनेगा, वो इंगल्फिंग बनता है, ठीक है। तो इंगल्फिंग को अगर आप समझ गए, हालांकि आप लोग समझते नहीं है, तकलीफ है, तो मैंने कहा हम लोग टोटल बाइंग को टोटल सेलिंग, है ना, और नेट बाइंग नेट सेलिंग। तो हम लोग जो बात करेंगे नेट बाइंग नेट सेलिंग करेंगे। अच्छा, नेट बाइंग है क्या, पहले तो ये समझिए। देखिए, मैं पहले साधारण शब्दों में आपको समझा दूं, फिर उसको टेक्निकल लैंग्वेज में हम लोग समझेंगे। अगर हम कह दें कि इस पूरे घंटे में सौ रुपए की कुल खरीदारी आई है और अस्सी रुपए की कुल बिकवाली आई है, तो टोटल बाइंग कितनी है, हंड्रेड रुपीज, और टोटल सेलिंग कितनी है, एटी रुपीज। इन दोनों का डिफरेंस क्या है, नेट बाइंग, क्योंकि बीस रुपया पॉजिटिव, तो नेट बाइंग कितनी रह गई, बीस रुपया। इसको हम कह रहे हैं नेट बाइंग, ठीक है। अब अगले घंटे क्या हो, सौ रुपए की सेलिंग आ जाए और बीस रुपए अस्सी रुपए की खरीदारी आ जाए, तो इसमें सेलिंग का डिफरेंस क्या है, सौ रुपए ज्यादा है और अस्सी रुपया कम है, बीस रुपया माइनस बीस, तो नेट बाइंग को नेट सेलिंग से काट दिया गया, ठीक है। अब टोटल बाइंग को टोटल सेलिंग की तो कोई बात ही नहीं हो रही, नेट बाइंग को नेट सेलिंग से काट दिया गया। अब ये कई तरीके से संभव है, समझिए। अगर पिछले घंटे बैंक निफ्टी छियालीस हजार से चलकर छियालीस पांच सौ गया, ठीक है, और छियालीस पांच सौ जाकर जो क्लोज करने आया वो आया छियालीस चार सौ पर, तो नेट बाइंग कितना हो गया बताइए। टोटल जो प्राइस है खुला था छह सौ पर और बंद हुआ चार सौ पे, टोटल खरीदारी तो पांच सौ रुपए की थी, लेकिन सौ रुपए सप्लाई आ गई ऊपर से, क्लोज किया चार सौ पे, तो टोटल खरीदारी कितनी हुई, चार सौ रुपए की। टोटल टोटल खरीदारी कितनी हुई, चार सौ रुपए की। ये टोटल खरीदारी नहीं है सर, टोटल खरीदारी हुई है पांच सौ रुपए की, उसमें सौ रुपए सप्लाई आ गई तो चार सौ रुपया बचा है, तो इसको हम कहेंगे नेट बाइंग सर। यही मैं आपसे समझना चाह रहा था कि आप इसको कैच कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। देखिए छियालीस हजार से अगर प्राइस छियालीस पाँच सौ गया तो पांच सौ रुपए की कुल खरीदारी है, उसमें से सौ रुपए गिरावट कर दी गई तो कितना बचा नेट, कितना टोटल खरीदारी का बचा है, चार सौ रुपया बचा है। अब छियालीस चार सौ की जब क्लोजिंग हुई, अगले घंटे प्राइस चलकर गया छियालीस चार सौ से गया और छियालीस छह सौ तक गया, ठीक है, छियालीस छह सौ तक चल कर गया, तो दो सौ पॉइंट ऊपर चल के तो गया, लेकिन क्लोज करने जब आया तो दोबारा छियालीस हजार पर आया, दोबारा क्या आया छियालीस हजार। तो इस घंटे क्या हुआ बताइए, दो सौ पॉइंट की खरीदारी आई थी और छह सौ पॉइंट की सप्लाई आई है, छियालीस छह सौ से दोबारा छियालीस हजार आ गए, तो 600 पॉइंट की माइनस है और 200 पॉइंट प्लस है, तो नेट क्या है, 400 पॉइंट की नेगेटिव सप्लाई है, नेट सेलिंग है। यहां नेट 400 पॉइंट की बाइंग थी, यहां नेट 400 पॉइंट की सप्लाई है। तो क्या हुआ, पिछली खरीदारी को कुल खरीदारी जो हुई थी, कुल खरीदारी में से बचे हुए खरीदार 400 पॉइंट के थे, वो 400 पॉइंट में से 400 पॉइंट की बिकवाली, शॉर्ट सेलिंग। देखिए मैं बहुत रफली तरीके से आपको बताता हूं चीजें कि आपकी कनेक्टिविटी बनी रहे, आपका कहीं भी एक भी पॉइंट मिस नहीं होना चाहिए। और जैसे मैं चीजों को कनेक्ट कर रहा हूं पूरी तरीके से टेक्निकली जाके अभी आपको बता दूंगा, कहीं एक भी पॉइंट का कंफ्यूजन नहीं रह जाना है, बस आपको लास्ट तक पूरा एंड तक देखना है, ठीक है। और अगर कहीं कंफ्यूजन होता है तो इस वीडियो को रिपीट कर लिया कीजिए। कई लोगों को क्या लगता है एक बार सेशन देख लिया तो कंप्लीट हो गया, नहीं, आपसे कई सारे पॉइंट मिस हो जाएंगे जो अगली बार आपको सुनने में आएंगे। हालांकि मैं चीज़ों को दोहराता रहता हूं, दोहराने से, रिपीट करने से आपका जो कॉन्फिडेंस होता है ना वो बिल्ड होता है, आप लोगों के माइंड में स्ट्रक्चर बिल्ड होता है। अगर मैं नॉट फॉर्मेशन को बार बार बोल रहा हूं तो वो आप लोगों के लिए, अगर मैं एंगल्फिंग का सेशन आज करके आगे के तीन चार सेशन में उसको रिपीट करूंगा तो वो आप लोगों के लिए कि आप लोग प्राइस में उस स्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने लगे। सबसे पहला काम होता है एज अ ट्रेडर आइडेंटिफिकेशन, पहचान, तो पहचान होने लगेगी आपकी।
ठीक है, तो ये क्या हुआ, नेट बाइंग थी 400 पॉइंट की और अगली कैंडल में नेट सेलिंग आ गई 400 पॉइंट की। तो कुल पिछले घंटे की खरीदारी को आज अभी अगले ही घंटे में पूरी तरीके से काट दिया गया, तो इसको हम कहते हैं ढकना। अब पिछले घंटे की खरीदारी थी जो बची हुई चार सौ रुपये, इस घंटे बची हुई सेलिंग है नेट कितनी, चार सौ रुपया। तो पिछले घंटे की कुल जो बची हुई खरीदारी थी वो बची हुई बिकवाली से काट दी गई। तो सेलर ने क्या किया, बायर को ढक लिया, इसी को हमने कहा इंगल्फ करना। अब आप बोलिए कि इंगल्फिंग क्या हर जगह काम आएगा? नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत बात है। इंगल्फिंग का काम आता है वहाँ पर जहाँ पर हम लोग एक उम्मीद की किरण रखते हैं। बहुत ध्यान से समझिएगा, उम्मीद की किरण का मतलब है कि अगर पहले से प्राइस बायर की डोमिनेशन में है, पहले से खरीदार प्राइस के मोमेंटम को ले जा रहे हैं हायर साइड, और उस समय कोई सेलर आकर इस बायर को इस तरीके से इंगल्फ करे, ढक ले, पिछले बायर को काट दे, तो ये बड़ा सप्लायर कहा जाएगा कि नहीं कहा जाएगा? सोचिए, एक चलते हुए भाव में अचानक से बिकवाली करना तो सेलर के लिए उम्मीद की किरण है कि नहीं है कि प्राइस अब गिर सकता है? बात क्लियर हो रहा है? तो एक मोमेंटम स्ट्रक्चर में जब इंगल्फिंग होता है तो उसका पावर बहुत बड़ा होता है। ठीक है, मैंने क्या कहा, एक मोमेंटम स्ट्रक्चर में इंगल्फ होना चाहिए। जैसे प्राइस तेजी से गिर रहा है, फिर अचानक से क्या हो कि एक सपोर्ट एरिया पड़ जाए और उस सपोर्ट एरिया के पास प्राइस आकर यहाँ पर एक कैंडल बनाए, एक BODI साइज कैंडल, और अगली कैंडल में उसको इंगल्फ कर लिया जाए। ठीक है, तो इंगल्फिंग से क्या होगा, अब मोमेंटम चेंज हो जाएगा। अब संभावना है कि मोमेंटम चेंज हो जाएगा क्योंकि प्राइस ने इंगल्फ किया। तो जैसे ही इन कंबाइंड कैंडल के हाई ब्रेक होते हैं आप लॉन्ग करते हैं। अब पहले ये समझ लें कि नेट बाइंग और नेट सेलिंग को पहचानेंगे कैसे। ठीक है, हम लोगों ने अभी समझा कि नेट बाइंग को नेट सेलिंग से काटा कैसे जाता है, वो तो रफली फिगर है, आप डाटा को देखकर भी याद रख लेंगे। ठीक है, अगर आप सिर्फ प्राइस में चार्ट को नहीं देखेंगे, सिर्फ डाटा पे नजर रखेंगे और डाटा रीडिंग आपकी बेहतर है कि ये पिछले घंटे प्राइस क्या ट्रेड कर रहा था, एक घंटे बाद क्या ट्रेड कर रहा है, तो भी आप उसको ट्रेड कर ले जाएंगे। ठीक है, लेकिन अगर आप स्ट्रक्चर प्राइस एक्शन पे बात करेंगे तो मैं आपको बताऊं, एक किसी भी कैंडल का BODI साइज उसकी नेट बाइंग या नेट सेलिंग को रिप्रेजेंट करता है। अगर ये रेड कैंडल है तो इसका अपर विक, जितनी एक्स्ट्रा खरीदारी आई थी वो काट दी गई, अपर विक रिप्रेजेंट कर रहा है। जितनी एक्स्ट्रा बाइंग आई थी वो सप्लायर के द्वारा काट दी गई, लोअर विक रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बायर सेलर का जो पैसा एक दूसरे को काटने में चला गया वो ये डंडियां हैं एक कैंडल की, जिसको हम विक साइज कह देते हैं। BODI के ऊपर है तो अपर विक, नीचे है तो लोअर विक। ठीक है, और जो बचा हुआ पैसा होता है वो रिप्रेजेंट करता है BODI साइज। क्या रिप्रेजेंट करता है? BODI साइज। जैसे अभी हम लोगों ने देखा कि 500 पॉइंट की कुल खरीदारी थी, लेकिन बची 400 पॉइंट की रह गई। क्यों? ऊपर 100 पॉइंट भाव गया और लौट आया, क्लोज करने यहां पर आया, तो छियालीस हजार से छियालीस चार सौ, ये BODI साइज रिप्रेजेंट करेगा। अगली कैंडल आपने देखा कि छियालीस चार सौ से छियालीस छह सौ गया, फिर 400 आया, तो छियालीस छह सौ से 400 आने में तो 200 पॉइंट की खरीदारी उसको काट दिया गया ऊपर से, उसके बाद बाजार छियालीस छह सौ आया है, तो ऊपर ये अपर विक की तरह दिखेगा। तो BODI साइज ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि छियालीस हजार, छियालीस चार सौ से छियालीस हजार प्राइस आया, तो ये खरीदारी हुई थी छियालीस हजार से छियालीस चार सौ, ये बिकवाली हो गई छियालीस हजार से छियालीस चार सौ से छियालीस हजार।
तो ये BODY साइज कैंडल एक दूसरे को क्या करेंगी, ढकेगी। अच्छा, यहीं पर एक फॉर्मेशन की मैं बात करूं, प्राइस में एक स्ट्रक्चर BODY को BODY से ढकना। अब ये BODY अगर इनको भी ढक रहा है तो अलग बात है, BODY अगर इनको भी कवर कर रहा है तो अलग बात है, लेकिन BODY इनको ना कवर करे, प्रीवियस कैंडल के अपर और लोअर विक को BODY ना कवर करे, वो सिर्फ पिछली कैंडल के इस BODY पार्ट को ही कवर करे। जैसे ये एक प्रीवियस कैंडल बना है और ये कैंडल एक नेक्स्ट कैंडल बना है जिसने प्रीवियस कैंडल के BODY पार्ट को कवर अप कर लिया है। तो अब इस कैंडल का BODY स्ट्रक्चर कैसा है, पॉजिटिव हो गया। अगर पहले से प्राइस गिर रहा है एक रेड कैंडल के बाद ग्रीन, मैंने कहा जो लास्ट में आएगा उस पर बिलीव किया जाएगा। ऐसे प्राइस हायर साइड मोमेंटम कर रहा है तो ग्रीन कैंडल के बाद एक रेड कैंडल का फॉर्मेशन, तो वहां पर क्या है, वहां पर एक अच्छा स्ट्रक्चर आपको शॉर्ट सेलिंग के लिए मिलेगा। अच्छा, अब यहां पर समझिए, यहां पर मैं एक चीज पहले मेंशन कर रहा हूं, इंगल्फिंग तभी सबसे पावरफुल है जब प्राइस में प्रीवियस मोमेंटम पॉजिटिव या नेगेटिव हो। अगर कोई भी इंगल्फिंग का फॉर्मेशन एक चॉपी मार्केट में बन रहा है वो आपके लिए किसी काम का नहीं, आप उसको नॉन ट्रेडेबल मानेंगे। अब लोग पूछेंगे कि नॉन ट्रेडेबल जब है इंगल्फिंग तो कैसे पहचाना जाए? जब भी कोई प्राइस इस तरीके से हायर हाइज लगाते हुए अपना लास्ट स्विंग लो ब्रेक करे और दोबारा उसके अंदर आ जाए और फिर ब्रेक करने की कोशिश करे, तो समझ लीजिए प्राइस अपने प्रीवियस जब तक ये लो और ये हाई ब्रेक नहीं करेगा तो ये स्ट्रक्चर चॉपी हो गया है। अब ये टेक्निकल पार्ट है, थोड़ा समझे, समझने में आसानी नहीं होगी, जो नए लोग हैं उनको नहीं होगी, बाकी लोग तो समझ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, कंसोलिडेशन में बदल जाएगा। अगर यही प्राइस हायर हाइज के फॉर्मेशन में है और इस तरीके से यहाँ पर जाकर एक रेड कैंडल ग्रीन कैंडल बने और उसके बाद अचानक से एक रेड कैंडल से इंगल्फ हो जाए, तो प्राइस लोअर साइड मोमेंटम करेगा। अब यहाँ पर मैं एक स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए। प्राइस हायर, देखिए मैं बहुत रफली चीज़ों को बता रहा हूँ, बहुत आसानी से डिलीवर कर रहा हूँ, ठीक है। आपको एंड तक देखना है, मैं चीज़ों को इस तरीके से टेक्निकल नहीं रखता कि एक एक पॉइंट आपको ऐसे बताया जा रहा है और बहुत समय ले रहा हूँ, नहीं, मुझे बहुत चीज़ें आपको बतानी है और कम समय में बतानी, ये बात ज़रूरी है, ठीक है। अब यहाँ से प्राइस हायर हाइज के फॉर्मेशन की तरफ बढ़ रहा है और हायर हाइज के फॉर्मेशन में प्राइस ने प्रीवियस स्विंग हाई को इस तरीके से लगाया और रिट्रेसमेंट किया। रिट्रेसमेंट में प्रीवियस स्विंग लो तो ब्रेक नहीं हुआ, लेकिन दोबारा जब प्राइस गया तो इस स्विंग हाई को ब्रेक करने से पहले पहले यहाँ पर एक ग्रीन BODY साइज कैंडल को इंगल्फ करते हुए एक रेड BODY साइज कैंडल ने बना, BODY को BODY से इंगल्फ किया गया। इन कैंडल्स के कंबाइंड लो आप मार्क करेंगे, जैसे ही ब्रेकडाउन होंगे आप शॉर्ट सेलिंग करेंगे, आपको बड़े टारगेट मिलते हैं। अगर यही trend previous bigger trend down trend हो और अभी शॉर्ट ट्रेंड अप ट्रेंड हो, तो ये फॉर्मेशन सबसे बेस्ट सेटअप की तरह ट्रेड करता है और यहां पर आपको कभी भी हंटिंग नहीं होगी और टारगेट हमेशा के हमेशा अचीवेबल है, ठीक है। चलिए अब इस चीज़ पर हम लोग थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं सर और देखने की कोशिश करते हैं कि कहाँ कहाँ कैसे इंगल्फिंग होता है। जैसे समझिए यहाँ पर प्राइस नहीं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, एक एक पॉइंट को कवर करूंगा, बहुत ध्यान से एक एक पॉइंट को कवर होना है, ठीक है। प्राइस देखिए यहाँ पर प्राइस, यहाँ पर स्ट्रक्चर नेगेटिव हो रहा था, पहले से गिरावट हो रही थी, गिरावट के समय यहाँ देखिए BODY को BODY ने इंगल्फ किया, बहुत ध्यान से समझिए। प्रीवियस स्ट्रक्चर नेगेटिव, मैंने क्या कहा, ट्रेंड का होना जरूरी, ट्रेंड रिजम्पशन होगा या ट्रेंड रिवर्सल होगा। तो यहाँ प्राइस पहले से चल रहा है डाउन ट्रेंड में, चलते हुए प्राइस में यहाँ पर देखिए इस कैंडल में previous green body size candle को रेड BODY साइज कैंडल ने इंगल्फ किया।
जैसे ही इसके लो ब्रेक हुए तो आप यहाँ पर एंट्री करते हैं और आपका पहला टारगेट ये रहा, ठीक है। एसएल एरिया इसी कैंडल के हाई पर होता है। अब देखिए ये रेजिस्टेंस बन गया ना आपके लिए, क्या बन गया, रेजिस्टेंस बन गया। अब यहाँ पर कभी भी प्राइस लॉट कर इंगल्फ करेगा तो आप शॉर्ट करेंगे। यहाँ पर अगर आप गौर करें तो इस कैंडल ने प्रीवियस कैंडल को पूरी तरीके से इंगल्फ नहीं किया, इस रेड कैंडल का BODY साइज पूरी तरीके से नहीं है। लेकिन अगर आप इन दो कैंडल को कंबाइंड देखें, हालाँकि अभी आपको कैंडल्स को मर्ज करके देखना नहीं आता होगा तो इस वजह से हो सकता है तकलीफ हो, लेकिन इन दो कैंडल्स को अगर आप कंबाइंड करके देखेंगे तो इन दोनों कैंडल्स के BODY साइज ने इस प्रीवियस कैंडल के BODY साइज को इंगल्फ किया है, उस तरीके से ये शॉर्ट है। लेकिन अभी आप नहीं समझते हैं तो नहीं कर सकते। यही रेजिस्टेंस एरिया है, प्राइस फिर गया। यहाँ पर देखिए इस body size red price higher side momentum कर रहा था ना, ग्रीन BODY साइज कैंडल को रेड BODY साइज कैंडल ने इंगल्फ किया। आप जैसे ही शॉर्ट करेंगे तो प्राइस का ये एसएल एरिया है, ये आपका टारगेट है। अब आइए दोबारा, यही रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस नहीं चेंज हो रहा है, बहुत ध्यान से देखते रहिए। यहाँ पर प्राइस फिर आज इंट्राडे मोमेंटम इस तरीके से चलकर जा रहा था और चलते हुए ये हाई लगे 10 बजे के आसपास, और जैसे ही हाई पर प्राइस पहुंचा तो यहाँ पर देखिए ग्रीन BODY, अब ये, ये समझने लायक है, बहुत ध्यान से सुनिए। यहाँ पर इस कैंडल में अपर विक है और मैंने अभी प्रीवियस बताया नेट बाइंग को रिप्रेजेंट करता है BODY, तो नेट बाइंग इतनी ही है, नेट बाइंग को नेट सेलिंग से काटा तो रेड BODY साइज ने इस प्रीवियस कैंडल के BODY साइज को कवर अप किया, तो इसी वजह से इसको हम क्या कह रहे हैं, इंगल्फ फॉर्मेशन। बात क्लियर हुई? इस यही चीज को मैं आपको समझाना चाह रहा था कि पूरी कैंडल को कवर अप करना जरूरी नहीं है, सिर्फ उस कैंडल के BODY पार्ट को कवर कीजिए तो भी आपने पूरी तरीके से कैंडल को इंगल्फ कर लिया है, ठीक है। सिर्फ BODY पार्ट को कवर कीजिए, तो इस कैंडल के BODY पार्ट को रेड कैंडल के BODY पार्ट ने ढक लिया, यही जरूरी, यही आपके लिए जरूरी है, ठीक है। अब यहाँ पर प्राइस का स्ट्रक्चर कैसा होगा सोचिए, नेगेटिव। तो जैसे ही ये प्राइस यहाँ पर निकला तो शॉर्ट करने की रिटेस्ट, दोबारा से प्राइस गिरा, रिटेस्ट, फिर यहाँ से आप देख रहे हैं मोमेंटम ये है ही आपके सामने, ठीक है। जितने आप प्रीवियस स्ट्रक्चर देखेंगे इंगल्फिंग के, मैं एक नहीं आपको 10 दिखा दूंगा सर, और इसी प्राइस के एक्शन, प्राइस एक्शन के मोमेंटम में दिखाऊंगा। बस आपको ये समझना है कि प्राइस जब भी अपने हाई के पास पहुंचेगा, रेजिस्टेंस के पास पहुंचेगा या सपोर्ट के पास पहुंचेगा, तो इंगल्फिंग के फॉर्मेशन बार बार, एक बार नहीं बार बार होते हैं, ठीक है, रिपीट होते रहते हैं, एक बार नहीं होगा, बार बार होते हैं, ठीक है। जैसे यहां पर समझिए, ये कैंडल यहां पर इस तरीके से पहले से ट्रेंड क्या है, डाउन ट्रेंड है। डाउन ट्रेंड में क्या होगा, ट्रेंड रिजम्पशन या ट्रेंड रिट्रेसमेंट की हाई पर जाकर वहां से शॉर्ट सेलिंग हो। यहां पर इन दोनों कैंडल्स को देखिए, इस कैंडल के BODY पार्ट ने पूरी तरीके से कवर अप किया। जैसे ही इन तीनों कैंडल्स के यहां पर कंबाइंड लो ब्रेक होते हैं, उसके बाद आप शॉर्ट सेलिंग कीजिए और ये प्राइस आपको यहीं टारगेट देकर जाएगा, ठीक है। बहुत आसान होता है, बस आप स्ट्रक्चर पे बिलीव कीजिए। सिंपल BODY पार्ट को BODY पार्ट से, अगर दो प्रीवियस कैंडल, जैसे यहां पर अगर आप गौर करें, वही मैं आपको बता रहा हूं, इंगल्फ करने के कई सारे तरीके, बस आपको समझना होगा कि इंगल्फिंग कैसे कैसे होती है, ठीक है। अब देखिए यहां पर पिछले पांच पांच मिनट के दो कैंडल के BODY साइज को एक ही कैंडल ने कवर अप किया, तो ये और स्ट्रॉन्ग फॉर्मेशन है। आप सोचेंगे ये इंगल्फ नहीं, ये और स्ट्रॉन्ग है। इस कैंडल के BODY पार्ट और इस कैंडल के BODY पार्ट, दोनों कैंडल के BODY 10 मिनट के कुल खरीदारी जो नेट में आई थी उसको एक नेट बाइंग ने सिर्फ पांच मिनट में ब्रेक कर दिया। तो ये एग्रेसिव सेलर है कि नहीं है? प्राइस एक्शन से समझिए सिर्फ, ठीक है। इतना एग्रेसिव सेलर है, सेलर है कि सिर्फ पांच मिनट की नहीं, पांच पांच मिनट की दो कैंडल्स की नेट बाइंग को ब्रेक किया है। तो यहाँ तो और एग्रेसिव डाउन ट्रेंड आएगा। तो जैसे ही ये सपोर्ट ब्रेक हुआ है तो आप देखिए यहाँ से मोमेंटम कितना तेजी से डाउनवर्ड्स हुआ, ठीक है। तो इन चीज़ों को बहुत ध्यान से समझिए कि ये मोमेंटम, ये स्ट्रक्चर। अब इंगल्फिंग कई तरीके से होता है, अब सारे तरीके तो मैं क्लासेस में डिस्कस करूंगा। हालांकि आप लोग अगर क्लासेस को जाना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके पास कॉन्टैक्ट डिटेल है, टेलीग्राम में लिंक है, वहां से डायरेक्टली कॉन्टैक्ट भी आप कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी डाउट इस सेशन में रह गया हो तो बताइएगा। एंट्री एग्जिट के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो करूंगा जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि प्रॉपर एसएल एरिया क्या प्लान किया जाएगा इस सिंगल फॉर्मेशन में, प्रॉपर टारगेट क्या रखा जाएगा। अभी के लिए आपको एक के बदले डेढ़ के फॉर्मूले पे चलना है जब तक आप इस पर प्रैक्टिस करें। एक के बदले डेढ़ का मतलब है कि अगर 100 पॉइंट का आपका रिस्क है तो मिनिमम 150 पॉइंट लेने की सोचिए इंडेक्स में, यहाँ पर इंडेक्स पे, ठीक है। अगर ऑप्शन में आपका 20 पॉइंट का रिस्क है तो कम से कम 30 पॉइंट लेने की सोचिए। तो एक के बदले डेढ़ का फॉर्मूला ये सबसे पहले आपके लिए मस्ट है, ठीक है। चलिए अभी के लिए पर्याप्त है। कोई भी डाउट हो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। धन्यवाद।